Hello student, welcome to my channel. Student, अगर आपने भी SSC CHSL का फॉर्म फिल किया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो आज के इस वीडियो के थ्रू मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि जैसा कि 25 मार्च के आसपास SSC CHSL का एडमिट कार्ड जो है वो रिलीज़ कर दिया गया था, बट काफ़ी सारे बच्चों का फॉर्म जो है वो REJECT कर दिया गया था, किसी में फ़ोटो की वजह से, किसी में कोई फॉर्म की वजह से। तो काफ़ी सारे बच्चों का जो है वो फ़ोटो की वजह से फॉर्म REJECT हो गया था। तो ऐसी कंडीशन में जैसा कि आप जानते हैं कि SSC CHSL का EXAM जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया है। 20 तारीख से, 20 तारीख के बाद जितने बच्चों का EXAM होना था उन सभी बच्चों का EXAM जो है वो पोस्टपोन हो गया है। क्या वो बच्चे भी अपना EXAM दे सकते हैं? उनका एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा दोबारा से जिन्होंने, जिनका पहले REJECT हो गया था? तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो के थ्रू मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाली हूँ। सो जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। एंड स्टूडेंट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, बिकॉज वहाँ पर भी SSC, railway, group D and new vacancy से रिलेटेड छोटी से बड़ी सारी information time to time update करवाती रहती हूँ मैं। सो आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता होगा कि 25 मार्च के आसपास SSC CHSL का एडमिट कार्ड जो है वो रिलीज़ कर दिया गया था, बट काफ़ी सारे बच्चों का एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि उनका फॉर्म जो है REJECT हो गया था फ़ोटो की वजह से या फिर एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी प्रॉब्लम की वजह से उनका फॉर्म जो है वो REJECT कर दिया गया था। क्या वो बच्चे भी अपना EXAM जो है अब दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं? जैसा कि इसका, जैसा कि इसका EXAM यानी SSC CHSL का EXAM जो है वो पोस्टपोन हो गया है, तो क्या अब वो बच्चे दोबारा से अपना पेपर दे सकते हैं? उनका एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा या फिर नहीं होगा? तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि जैसे कि इसका EXAM यानी SSC CHSL का EXAM जो है 12 से 27 अप्रैल के बीच में शेड्यूल था, यानी कि 12 तारीख से स्टार्ट होने वाला था और 19 तारीख तक बच्चों का EXAM हुआ था। उसके बाद 20 तारीख को इसका EXAM जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया था, यानी कि 20 तारीख के बाद जितने भी बच्चों का EXAM होने वाला था उन सभी का EXAM जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया है। अब नेक्स्ट जब भी इसकी डेट आएगी तब उनका एडमिट कार्ड जो है दोबारा से रिलीज़ किया जाएगा। और जिन बच्चों का फॉर्म जो है वो REJECT हो गया था उनके लिए क्या प्रोसेस है, उनके, उनको क्या करना होगा, तो मैं आपको बता दूं कि जैसा कि आपका फॉर्म जो है एक बार REJECT हो गया था, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे थे, आपको आपका एडमिट कार्ड जो है रिजेक्टेड दिखा रहा था, फॉर्म रिजेक्टेड दिखा रहा था, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाए थे।
तो मैं आपको बता दूं कि जैसा कि अभी जब दोबारा से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा तो जिन बच्चों का एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो गया है तो उनका तो एडमिट कार्ड दोबारा से रिलीज़ करवाया जाएगा, क्योंकि दोबारा से जब एग्ज़ाम होगा तो दोबारा से एडमिट कार्ड रिलीज़ करवाया जाएगा। लेकिन उन बच्चों का एडमिट कार्ड रिलीज़ नहीं होगा जिन बच्चों का फॉर्म जो है एक बार REJECT हो चुका है। तो ऐसी कंडीशन में आपका एडमिट कार्ड जो है वो रिलीज़ नहीं होगा, आप अपना एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड कर सकते हैं बिकॉज आपके फॉर्म में एक बार प्रॉब्लम हो गई है। तो ऐसी कंडीशन में अभी आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ नहीं होगा। आपके लिए अब एक ही ऑप्शन है कि जब आप नेक्स्ट टाइम अपना फॉर्म फिल करेंगे तो आप अपना प्लीज़ अपना फॉर्म जो है वो सही से फिल कीजिएगा, ताकि इस बार आपका फॉर्म जो है वो REJECT ना हो और नेक्स्ट टाइम से ऐसी प्रॉब्लम आपको देखने को ना मिले। सो आप अपना फॉर्म जो है अच्छे से भरिएगा। और जिन बच्चों का EXAM अभी होने वाला है, यानी कि जैसा कि पोस्टपोन हो गया है, नेक्स्ट डेट जब भी आने आएगी तो उन बच्चों से मैं यही कहना चाहूँगी कि आपको अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यूअस रखनी है और जैसे ही इसके बारे में EXAM से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको इस चैनल पे इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सो आप बस कंटिन्यूअस अपनी प्रिपरेशन कीजिए, बिकॉज आपको इतना सारा टाइम मिल गया है, इतना सारा कि आप अपना EXAM जो है अच्छे से क्लियर कर सके। इस बार अच्छा खासा टाइम मिला है तो आप उसका यूज़ कीजिए और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिए, ताकि इस बार आपका सिलेक्शन जो है वो हंड्रेड परसेंट हो जाए, ताकि आपको नेक्स्ट टाइम के लिए दोबारा से पढ़ाई ना करनी पड़े और आप अपना सिलेक्शन पा सकें। सो स्टूडेंट, आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। So student, thank you.